Hello everyone, I am CA Pulkit Jajodia from Panoramic Education. हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारे सीए इंटरमीडिएट का टैक्सेशन इस लेक्चर के अंदर। आपने इस लेक्चर को देखने से पहले फर्स्ट लेक्चर जरूर देख लिया होना चाहिए, जिसमें हमने टैक्सेशन के बेसिक्स ओरिएंटेशन के थ्रू कवर किए थे, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है एंड ये टैक्सेशन लॉज ऑपरेट किस तरीके से करने वाले हैं। Before we start with our second lecture today, हम क्विकली एक बार फर्स्ट लेक्चर में क्या देखा था उसे पांच मिनट में एक बार के लिए रिव्यू एंड रिवाइज कर लेते हैं। जो हमारा हर लेक्चर का पैटर्न होगा कि कोई भी चीज शुरू करो तो पिछले लेक्चर को एक बार रिवाइज करके सिंक्रोनिटी में ले आओ, ताकि फ्लो हमारा मेंटेन हो और रिवीजन भी हमारा हो जाए, ताकि हमें कंटेंट ध्यान में रहे। तो हमने क्या क्या कवर कर लिया था हमारे लेक्चर नंबर वन में। सर हमने सबसे पहले कहा था टैक्सेशन हमारा पेपर नंबर थ्री ग्रुप वन के अंदर हंड्रेड मार्क्स का पूछा जाता है। टैक्सेशन एक कंपलसरी एक्सटॉर्शन का पैसा है जो हम लोगों को सरकार को देना पड़ता है, पर यह कंपलसरी एक्सटॉर्शन क्योंकि लीगली लिया जाता है इसे हम टैक्स के नाम से जानते हैं। जिस टैक्स को हम दो हिस्सों में तोड़ते हैं, एक पोर्शन होता है डायरेक्ट टैक्स, दूसरा पोर्शन होता है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स वो होता है जिसका बर्डन और पिंच आपको फील होता है। इनडायरेक्ट टैक्स वो होता है जिसका बर्डन और पिंच कंज्यूमर पे आता है, क्योंकि बर्डन शिफ्ट हो चुका होता है। हमारे सिलेबस में 50 मार्क्स का डायरेक्ट टैक्सेशन आता है और 50 मार्क्स का इनडायरेक्ट टैक्सेशन आता है, जिसके अंदर 30% 30% एमसीक्यूज हमसे पूछे जाते हैं। जिसके अंदर हमने ये डिस्कस किया था कि डायरेक्ट टैक्स आर्टिकल 246 के थ्रू इनकम टैक्स की रीडिंग हमने क्रिएट की है एंड इनडायरेक्ट टैक्स में आर्टिकल 246 ए के थ्रू जीएसटी की हमने रीडिंग क्रिएट की है। क्योंकि डायरेक्ट टैक्सेशन बहुत सारे होते हैं, हमें एक ही पढ़ना है, इसीलिए कई बार हम हमारे सिलेबस को इनकम टैक्स का नाम देते हैं। जैसे हमने डायरेक्ट टैक्स के रिलेटेड कवर किया था कि सेंट्रल लेवल पे इनकम टैक्स लगता है, स्टेट लेवल पे प्रोफेशनल टैक्स लगता है, लोकल लेवल पे म्यूनिसिपल टैक्सेस लगते हैं। हमें ये सारे नहीं पढ़ने, हमें सिर्फ इनकम टैक्स की रीडिंग करनी है। एंड इस तरीके से हम इस बात पे पहुंचे कि इनकम टैक्स आर्टिकल 246 सेवेंथ शेड्यूल के यूनियन लिस्ट के अंदर प्रोवाइड किया है, जिसमें लिखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है कि वो हर तरह की इनकम पे टैक्स लगा सकता है एक्सेप्ट एग्रीकल्चरल इनकम, क्योंकि एग्रीकल्चरल चीजों पे सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट ही टैक्स ले सकती है एज पर अगेन आर्टिकल 246 की स्टेट लिस्ट, यानी सेंटर के हाथ में कोई पावर नहीं है, वो एक स्टेट की पावर होती है। तो एग्रीकल्चरल इनकम को छोड़ के बाकी सारी इनकम एंट्री नंबर 82 में लिखी है, जिसके थ्रू हमने इनकम टैक्स का कानून बनाया है। क्योंकि सारे कानून कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत काम करते हैं, तो हमने लिखा कि इनकम टैक्स लॉ हमें पढ़ना है, ना कि सिर्फ इनकम टैक्स एक्ट, क्योंकि income tax act is just a part of the law, हमें पूरा लॉ रीड करना है। तो इनकम टैक्स लॉ के अंदर हमने कहा इनकम टैक्स एक्ट 1961, Finance Act 2024, Income Tax Rules 1962, various notifications, various circulars and a few case laws का जब हम अमालगमेशन करते हैं तो हमारा इनकम टैक्स लॉ तैयार होता है। हमारा कोर इनकम टैक्स एक्ट और फाइनेंस एक्ट 2024 है, जिसे मिला के हम अपनी टैक्सेबल इनकम और उसके ऊपर टैक्स रेट देखते हुए अपने टैक्स का कैलकुलेशन करते हैं। लेकिन कई सारी बातें एक्ट के अंदर दी होती है एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, तो उसके लिए हम रूल्स रेफर करते हैं। कई सारी चीजें इफेक्ट में किसी पर्टिकुलर डेट से आती है तो उसके लिए हम नोटिफिकेशंस रेफर करते हैं। एंड कई सारे क्लेरिफिकेशन सीबीडीटी इशू करता है उसके लिए हम सर्कुलर्स में जाते हैं। एंड डिस्प्यूट्स रिजोल्यूशन के लिए हम जुडिशियल केस लॉज भी रेफर करते हैं जो हमारे केस लॉज का पार्ट होता है। ये सब मिलता है तब हमारा इनकम टैक्स लॉ का डिस्कशन आता है, जिसमें इनकम टैक्स लॉ के अंदर हमने कहा एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, what is the concept of previous year and assessment year. ये बहुत जरूरी बात है। फाइनेंशियल ईयर जो भी होता है, कैलेंडर ईयर तो किसी काम का ही नहीं है, फाइनेंशियल ईयर जो भी होता है उस फाइनेंशियल ईयर को आप प्रीवियस ईयर भी कह सकते हो, असेसमेंट ईयर भी कह सकते हो, सिर्फ कॉन्टेक्स्ट क्लियर होना चाहिए। जैसे फाइनेंशियल ईयर 24-25, असेसमेंट ईयर 24-25 है फॉर प्रीवियस ईयर 23-24, एंड फाइनेंशियल ईयर 24-25 प्रीवियस ईयर 24-25 है फॉर असेसमेंट ईयर 25-26। तो हमारा जो करिकुलम है, जो हम एग्जाम्स अपीयर करने वाले हैं, उसके अंदर हमने कहा कि हमारा प्रीवियस ईयर 2024-2025 है, यानी जो भी आप 24-25 में कमाएंगे उसके ऊपर 25-26 में टैक्स भरेंगे और सरकार को रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करेंगे। तो हमने ये क्लियर कर लिया, हमारा प्रीवियस ईयर 24-25 है एंड असेसमेंट ईयर 25-26 है। इस तरीके से हमारी दो बातें जरूरी हमने प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर के डिस्कस कर ली। एंड then हमने कहा था कि हमारा income tax charging section section number 4 से खुलेगा। एंड टैक्स और सेस के अंदर एक फर्क होता है जो हमने कवर किया था कि टैक्स होता है कि सरकार आपको इस पैसे का इस्तेमाल किस चीज में करेगी वो नहीं बताती, लेकिन सेस होता है जो एक तरीके का टैक्स ही है, पर सरकार कहती है कि हम बताएंगे ये किस चीज में इस्तेमाल किया जाएगा, यानी उसका यूटिलाइजेशन कहीं ना कहीं प्रीफिक्स्ड होता है। हमने कवर किया कि हमारा देश तीन पिलर्स पे चल रहा है, कानून बनाने वाले, कानून लागू करने वाले और प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले, that is legislative, administrative, executive and judiciary, जो हमारे तीन फेजेस हैं, जिसमें एट इंटर लेवल हम जुडिशरी वाले एस्पेक्ट पे इतना ध्यान नहीं देते, हम लेजिस्लेटिव और एडमिनिस्ट्रेटिव वाले एस्पेक्ट पे ध्यान देते हैं। इसलिए हम एक्ट्स, नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स रीड करते हैं, क्योंकि नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स सीबीडीटी लाता है एंड एक्ट हमारा पार्लियामेंट क्रिएट करता है, जो अगेन एक प्रोसेस के थ्रू होता है, through Lok Sabha, Rajya Sabha and then the sign of the president. हमने कहा था कि हमारे लिए फाइनेंस एक्ट 2024 रेलेवेंट है, जो दो फाइनेंस एक्ट आए, finance act number 1 and finance act number 2, क्योंकि ये इलेक्शन का ईयर है इसीलिए एक इंटरिम बजट आया था और एक फुल बजट आया है। अगले साल फरवरी 2025 में जो बजट आएगा वो financial year 25-26, previous year 25-26, assessment year 26-27 के लिए आएगा। इतनी बेसिक बातें हमने कवर की थी। सरकार के लिए टैक्सेशन लॉ कितना जरूरी है वो आपको इस तरह से समझ आ जाना चाहिए कि बजट में सरकार की आमदनी का सबसे बड़ा सोर्स इनकम टैक्स और जीएसटी होता है। ये एक बहुत बड़ा सोर्स होता है गवर्नमेंट के लिए, जिसमें भी आज के वक्त में इनकम टैक्स का कलेक्शन तो जीएसटी के कलेक्शन से भी बहुत ज्यादा है, जिसमें जब कंपनियां इनकम टैक्स भरती है तो उसे हम कॉर्पोरेशन टैक्स बुलाते हैं, लेकिन है वो अल्टीमेटली इनकम टैक्स ही। तो आप कॉर्पोरेशन टैक्स के बारे में इंटर में बहुत कम पढ़ते हैं, क्योंकि एट इंटरमीडिएट लेवल आपको इंडिविजुअल लेवल का टैक्सेशन पढ़ाया जाता है, ना कि कंपनी लेवल का, क्योंकि कंपनी लेवल का टैक्सेशन थोड़ा एडवांस्ड हो गया। तो आप सीए फाइनल में ज्यादातर क्वेश्चन कंपनियों के देखते हैं और एट इंटरमीडिएट आप ज्यादातर क्वेश्चन इंडिविजुअल के देखते हैं। फर्क इतना ही है, लेवल का फर्क है, बाकी सिलेबस का कवरेज आपका फाइनल में भी वो पूरा रिपीट होता ही है जो आप इंटरमीडिएट के अंदर कवर करने वाले हैं। इतनी बातें हमने डिस्कस की थी प्रीवियस क्लास में, और मैंने आपको कहा था कि इस क्लास में यानी हमारे लेक्चर नंबर 2 में हम इनकम टैक्स का पूरा फ्लो समझेंगे, पूरा स्ट्रक्चर समझेंगे कि हमारा पूरा का पूरा इनकम टैक्स बना किस तरीके से है। बेसिकली अपना पूरा इंडेक्स बनाएंगे, लेकिन ये इंडेक्स कोई बाकी सब्जेक्ट के इंडेक्स जैसा नहीं होगा कि हाँ चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3, चैप्टर 4 करके सारे चैप्टर्स एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है। यहां everything is linked, it goes in a flow. ऐसा आप नहीं कर सकते कि पहले चैप्टर 7 पढ़ लिया फिर चैप्टर 1 पढ़ लेंगे, that is not possible. आपको एक सीक्वेंशियल लॉजिक में ऑपरेट करना होता है जब आप इनकम टैक्स पढ़ रहे होते हैं। तो हमारा आज का एजेंडा सिर्फ और सिर्फ इसका फ्लो समझना है कि इनकम टैक्स का फ्लो पूरी तरीके से वर्क किस तरीके से करता है। तो आप फ्रेश पेज ले लेंगे, कीप it landscape, हम पूरा डायग्राम बनाते हुए इसे डिस्कस करेंगे, and keep it two phased landscape. Sir ये टू फेज्ड लैंडस्केप क्या है, मैं आपकी मदद कर देता हूं। टू फेज्ड लैंडस्केप यानी कि आपको इस तरीके से अपनी बुक लेनी है, ये वन फेज और ये सेकंड फेज, क्योंकि हमारा डायग्राम काफी लंबा है। आप शुरू यहां से करेंगे, ऊपर से जो मैं लिखाना शुरू करूंगा, लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे और नीचे तक आते जाएंगे, तो हमारे दोनों पूरे पेज यूज हो जाएंगे। तो आपको एक ही फ्लो में पूरा का पूरा इनकम टैक्स का हमारा सिलेबस स्ट्रक्चर दिखाई देगा। तो इसीलिए आपको जो भी लिखाना स्टार्ट करूंगा वो यहाँ ऊपर टॉप सेंटर से लिखना शुरू करना है, फर्स्ट फेज से, और उसे कंटिन्यू करते रहना है और सेकंड फेज के अंदर चले जाना है। तो आप फटाफट टॉप सेंटर पे एक टाइटल डाल रहे हैं, क्या डाल रहे हैं, income tax Act 1961। आप टॉप सेंटर पे टाइटल डाल दें, इनकम टैक्स एक्ट 1961। एंड जैसा हमने कहा था कि किसी भी टैक्सेशन लॉ का पूरा डिस्कशन उसके चार्जिंग सेक्शन से खुलता है, इसके जस्ट नीचे लिखें section number 4, charging section. Charging section, section number 4। आपके साथ सेक्शन 1, 2 और 3 प्रीवियस क्लास में डिस्कस किए थे, ब्रीफली उन्हें कवर कर लेते हैं और उन्हें भी यहीं लिख लेते हैं। साइड में लिख लो section 1 whole of India, simple सिर्फ section number 1 whole of India, and उसके नीचे सेक्शन नंबर 2 डेफिनेशंस। तो section number 1 whole of India and section number 2 definitions. जैसे हमने सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 9 में असेसमेंट ईयर की डेफिनेशन देखी थी और जब जब नीड आएगी तब तब हम डेफिनेशंस देखेंगे। तो आप सिर्फ राइट साइड कॉर्नर पे ऊपर section 1 and section number 2 लिख लेंगे। ऐसे ही लेफ्ट साइड ऊपर कॉर्नर पे लिख लें सेक्शन नंबर 3 प्रीवियस ईयर, और हम जानते हैं हमारा प्रीवियस ईयर 24-25 है, 24-25 है, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2024 से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2025 की जो भी इनकम होगी उसके ऊपर टैक्स रेट्स लगा के हमें हमारा टैक्स कैलकुलेट करना होगा इन असेसमेंट ईयर 25-26 और सरकार को रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करना होगा। तो ये तीन हमारे बेसिक प्रिलिमिनरी सेक्शन थे जो हमने ब्रीफली कवर किए थे। अब हमने सेंटर में लिख दिया सेक्शन नंबर 4 चार्जिंग सेक्शन, जिससे हमारा लॉ खुलेगा। तो सेक्शन नंबर 4 कहता क्या है, डबल एरोस करके लिखें, total income of every person shall be charged at a tax rate. Simple, one liner. Total income of every person shall be charged at a tax rate. जिसके अंदर आपके तीन कीवर्ड्स हैं, तीनों कीवर्ड्स को हाईलाइट करें। पहला कीवर्ड है सर टोटल इनकम क्या होता है, पहला कीवर्ड। दूसरा कीवर्ड है पर्सन क्या होता है, तीसरा कीवर्ड है टैक्स रेट क्या लेनी है आपको, यानी हर पर्सन की टोटल इनकम निकालना सीखना है और उस टोटल इनकम पे उस पर्सन की टैक्स रेट लगानी है, तब इनकम टैक्स लायबिलिटी निकल के आएगी उस पर्सन की। समझना, पर्सन यानी बहुत सारे तरह के लोग कवर होंगे इसमें, जैसे इंडिविजुअल, पुलकित जाजोदिया एक इंडिविजुअल है, तो individual is a kind of person. Panoramic Education Private Limited, तो Panoramic Education Private Limited is a company, a company is another kind of person. तो कंपनी की इनकम निकालने का तरीका अलग है, इंडिविजुअल की इनकम निकालने का तरीका अलग है, और इन पे टैक्स रेट्स भी अलग अलग हैं। तो इसीलिए आपको हर पर्सन की टोटल इनकम निकाल के उसके ऊपर टैक्स रेट लगानी है, जिसमें पर्सन कितने प्रकार के होते हैं सर? सात प्रकार के होते हैं। There are seven kinds of persons who are covered in income tax law. तो सर वो सात कौन से होते हैं? इसके नीचे छोटा सा लिखो टू क्लॉज थर्टी वन। टू क्लॉज थर्टी वन में सेवन काइंड्स ऑफ पर्सन की बात की है। जैसा हमने कहा था जब जब जरूरी होगा तब तब हम डेफिनेशंस रेफर करेंगे। तो टू क्लॉज थर्टी वन के अंदर हमें सेवन काइंड्स ऑफ पर्सन के बारे में पढ़ना होगा, वो सब हम पढ़ेंगे आगे जाके। एज ऑफ now तो मैंने आपको खाली पहले पूरा फ्लो समझाना है, इसीलिए आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूं कि वो फ्लो किस तरीके से वर्क करने वाला है। तो सर सारे पर्सन्स के बारे में जानेंगे और उन सारे पर्सन्स की हम जानेंगे टैक्स रेट। टैक्स रेट जानने के लिए आपको फाइनेंस एक्ट 2024 पढ़ना पड़ेगा, यानी कि इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने के साथ साथ फाइनेंस एक्ट रीड किया जाएगा, तब टैक्स रेट पता चलेगी कि किसी पर्सन की इनकम पे कौन सी टैक्स रेट लगाई जाती है। और इस पे लिखना रोमन नंबर वन, ये हमारा चैप्टर नंबर वन होगा जहां पे हम हर पर्सन की टैक्स रेट जानेंगे। तो सबसे पहले पर्सन क्या है वो कवर करेंगे, उस पर्सन की टैक्स रेट जानेंगे as per finance act 2024 read with income tax act, and then जब उस पर्सन की टैक्स रेट पता चल गई तब हम उसकी टोटल इनकम पे उस टैक्स रेट को लगा के टैक्स कैलकुलेट करेंगे, जिसमें टोटल इनकम निकालने का सफर एक लेंदी सफर है। एक लाइन ड्रॉ करो और सेंटर में एरो ले आओ और लिखो determine residential status and scope of total income. हमें किसी भी पर्सन की टोटल इनकम निकालने के लिए पहले निकालना पड़ेगा रेसिडेंशियल स्टेटस, और रेसिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पे डिटरमाइन करना पड़ेगा कि उसकी इनकम में क्या-क्या शामिल किया जाएगा। What will be the scope, scope narrow होगा या फिर स्कोप वाइडर एंगल से हमें कवर करना रहेगा, जिसे हमें डिस्कस करने के लिए सेक्शन नंबर फाइव से लेके 9B का कवरेज करना रहेगा। सेक्शन नंबर 5 से लेके 9B में हमें पता चलेगा कि रेसिडेंशियल स्टेटस क्या होता है और उसके बेसिस पे स्कोप कैसे डिटरमाइन किया जाता है। जो हमारे डिस्कशन में इस पे रोमन नंबर 2 लिखना, ये हमारा चैप्टर नंबर 2 बनने वाला है। एक छोटा सा एग्जांपल लेके आपको इसकी ब्रीफिंग समझाता हूं। जैसे कि समझो मैं एक इंडिविजुअल, मैं एक इंडिविजुअल पर्सन। अब मेरा टैक्स रेट आपको पता चल गया फ्रॉम द फर्स्ट चैप्टर। अब आप मेरा टोटल इनकम निकाल रहे हैं, तो मेरा टोटल इनकम निकालते वक्त मैंने आपको बताया कि मैं India में भी कमाता हूं, ऑस्ट्रेलिया में भी कमाता हूं, अमेरिका में भी कमाता हूं। तो मेरी India में सिर्फ India वाली इनकम टैक्स की जाएगी, ऑस्ट्रेलिया वाली इनकम भी टैक्स की जाएगी, या अमेरिका वाली इनकम भी टैक्स की जाएगी, यानी स्कोप में क्या-क्या शामिल किया जाएगा, ये मेरा क्वेश्चन है। तो मुझे इनकम टैक्स लॉ कहेगा that depends upon your residential status. आपका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या है? अगर आपका रेसिडेंशियल स्टेटस रेसिडेंट है, अगर आप भारत के रेसिडेंट हैं, तो उस केस में India वाली इनकम भी कवर होगी, ऑस्ट्रेलिया वाली इनकम भी कवर होगी एंड अमेरिका वाली इनकम भी कवर की जाएगी। और अगर मैं कहता हूं नहीं सर मेरा रेसिडेंशियल स्टेटस नॉन रेसिडेंट है, तो उस केस में मेरी सिर्फ India वाली इनकम ही कवर की जाएगी, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका वाली इनकम पे भारत में कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा। मतलब अगर कोई पर्सन रेसिडेंट होता है तो उसका स्कोप बड़ा होता है, कोई पर्सन नॉन रेसिडेंट होता है तो उसका स्कोप छोटा होता है। एंड there by हमें पहले यह जानना होगा रेसिडेंट कब बनते हो, नॉन रेसिडेंट कब बनते हो, और उसके बेसिस पे स्कोप डिटरमाइन करनी होगी कि ये ये शामिल करना है या फिर नहीं। इसीलिए आप देखोगे क्रिकेटर्स, फुटबॉलर्स, इन सब लोगों के लिए ये चैप्टर बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है, बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि ये रेगुलरली कई देशों में ट्रैवल करते रहते हैं एंड इतने देशों में ट्रैवल करने की वजह से इनका रेसिडेंशियल स्टेटस जरूरी हो जाता है, क्योंकि उस रेसिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पे डिसाइड होता है कि इनकी इनकम India में टैक्स होगी या दूसरे देश में टैक्स की जाएगी। कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि एक ही इनकम दोनों देशों में टैक्स हो रही है, India में भी टैक्स हो रही है, अमेरिका में भी टैक्स हो रही है। एंड ऐसी सिचुएशन में हमें उन्हें कुछ रिलीफ प्रोवाइड करना होता है, पर वो रिलीफ बहुत बात की बात है, आप उसे सीए फाइनल वगैरह में पढ़ते हैं। एज ऑफ now तो आप सिर्फ इतना जानना चाहते हैं कि सर किसी पर्सन के स्कोप में कितनी इनकम शामिल की जाएगी, और वो जानने के लिए आपको रेसिडेंशियल स्टेटस निकालना होगा हर पर्सन का, एंड then इसका स्कोप डिसाइड होगा फ्रॉम सेक्शन नंबर 5 से लेके सेक्शन नंबर 9 बी के अंदर, हमारे सेकंड चैप्टर के अंदर ये कवर किया जाएगा। एक बार आपको स्कोप पता चल गया तो स्कोप पता चलने के बाद आपको रीड करना होता है चैप्टर नंबर 3 एग्जेम्प्ट इनकम।
That is your chapter number 3. Bracket में आप लिख सकते हैं सेक्शन नंबर 10, 11, 12 एंड 13। इन चार सेक्शंस के अंदर एग्जेम्पशंस प्रोवाइड किए हुए हैं, यानी कि कोई इनकम स्कोप में तो आ गई, लेकिन स्कोप में आने के बावजूद उसे टैक्स नहीं किया जाएगा, उसे एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा, उसे भूल जाएंगे, उसे उड़ा देंगे कि सरकार ने कुछ लिस्ट ऑफ आइटम्स दिए हैं और कहा है कि इनके ऊपर हम टैक्स नहीं लेना चाहते। Those are exempt incomes. जैसे इसका सबसे प्राइमरी एग्जांपल हो गया agricultural income. Agricultural income earned in India is completely exempt, उसके ऊपर टैक्स नहीं लगाया जाता, क्योंकि हमारे संविधान में ही हमने कह दिया था कि एग्रीकल्चरल इनकम पे टैक्स नहीं लगता। मतलब समझना, मैं समझो एक फार्मर हूं, I am a farmer, मैं राजस्थान में एग्रीकल्चरल इनकम कमाता हूं, मैं अमेरिका से भी एग्रीकल्चरल इनकम कमाता हूं, दो जगहों पे मेरी एग्रीकल्चरल इनकम आती है और मैं एक रेसिडेंट हूं। मैं अगर एक रेसिडेंट हूं तो मेरे केस में मुझे स्कोप के अंदर इंडिया वाली एग्रीकल्चरल इनकम भी लेनी पड़ेगी और अमेरिका वाली एग्रीकल्चरल इनकम भी लेनी पड़ेगी स्कोप के अंदर। लेकिन स्कोप में लेने के बाद जब मैं एग्जेम्पशन पढ़ने जाऊंगा तो एग्जेम्पशन पढ़ते वक्त सेक्शन नंबर 10 में मुझे पता चलेगा कि agricultural income in India is exempt, उसे टैक्स नहीं किया जाता, चाहे आप कोई भी हैं। तो फिर जो आपकी इंडिया वाली एग्रीकल्चरल इनकम है उसे भूल जाओगे और खाली जो अमेरिका वाली एग्रीकल्चरल इनकम है उसे इंडिया में टैक्स किया जाएगा, क्योंकि agricultural income earned outside India is taxable in our country if it is included in scope. अगर समझो यही हमने ये कह दिया होता कि सर मैं नॉन रेसिडेंट हूं, मैं नॉन रेसिडेंट हूं, तो, तो फिर अमेरिका वाली एग्रीकल्चरल इनकम इंडिया के स्कोप में ही नहीं आती, सिर्फ इंडिया वाली एग्रीकल्चरल इनकम स्कोप में आती, लेकिन उस पर टैक्स ही नहीं लगता, क्योंकि इंडिया वाली एग्रीकल्चरल इनकम पे कोई टैक्स लगाया जाता ही नहीं है, उसे एग्जेम्प्ट कर दिया जाता। तो सर ऐसी कितनी इनकम्स एग्जेम्प्ट होगी? ऐसी बहुत सारी इनकम्स है जिसकी हमें पूरी लिस्ट पढ़नी होगी इस थर्ड चैप्टर में, जिन्हें एग्जेम्प्ट किया हुआ है, which is covered in section 10, 11, 12 and 13. But जो 11, 12 और 13 है, इन तीनों के ऊपर एक ब्रैकेट बनाना और लिखना सीए फाइनल। 11, 12 और 13 आपके सिलेबस का एज ऑफ now part नहीं है। आपके सिलेबस में सेक्शन नंबर 10 रखा गया है, आपको खाली सेक्शन नंबर 10 पढ़ना है, जिसमें लिस्ट ऑफ आइटम्स आएंगे कि कौन सी कौन सी इनकम एग्जेम्प्ट है। 11, 12 और 13 थोड़े एडवांस्ड एग्जेम्पशंस हैं जो देश के चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट को प्रोवाइड किए जाते हैं, एंड देयरबाय उसे सीए फाइनल में रखा गया है। एज ऑफ now आपको सिर्फ सेक्शन नंबर 10 पढ़ना होगा। एक बार अगर कोई इनकम एग्जेम्प्ट हो गई तो उसे भूल जाओ, पर अगर इनकम एग्जेम्प्ट नहीं हुई तो अब आपको क्या करना होगा, 5 हेड्स ऑफ इनकम डिटरमाइन करने होंगे। यानी आपकी वो जो भी इनकम है जो स्कोप में शामिल की गई और वो एग्जेम्प्ट नहीं हुई, उन्हें पांच हेड्स में क्लासिफाई किया जाता है, यानी पांच कैटेगरीज में क्लासिफाई किया जाता है, पांच सिचुएशंस में क्लासिफाई किया जाता है एज पर सेक्शन नंबर 14। तो सेक्शन नंबर 14 कहता है कि इसे पांच अलग-अलग हेड्स में क्लासिफाई कर लो। समझेंगे, पहले लिखो कि ये पांच हेड्स ऑफ इनकम हमारी कौन सी हुई। तो पांच पार्ट्स कर दो इसके, पांच पार्ट्स। पहले पार्ट में लिखो इनकम फ्रॉम सैलरीज, दूसरे में लिखो income from house property, income from salaries, income from house property. तीसरे में लिखो प्रॉफिट्स या गेन्स फ्रॉम बिजनेस प्रोफेशन। चौथे में कैपिटल गेन्स एंड पांचवें में इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। पांच हेड्स, इन पांचों के टाइटल लिखा है मैंने आपको, income from salary, income from house property, profits and gains from either business और profession, capital gains, income from other source. ये पांच हेड्स ऑफ इनकम हमारा लार्ज चैप्टर नंबर 4 होता है, जिसको हम ऐसा कह सकते हैं ये फोर ए है, ये फोर बी है, ये फोर सी है, फोर डी है एंड फोर ई है। इन पांच हेड्स ऑफ इनकम को हमें डिटेल में पढ़ना होता है, जिसके अंदर आपको सेक्शन नंबर 14 ने कहा कि इस तरीके से एग्रीगेशन करो पांच हेड्स के अंदर। तो पहला हेड जो है उसकी कहानी दी है सेक्शन नंबर 15 से लेके सेक्शन नंबर 21 के अंदर, 15 से लेके 21 में सैलरी चैप्टर की सारी कहानी दी हुई है। 22 से लेके 27 में हाउस प्रॉपर्टी की सारी कहानी दी हुई है। 28 से लेके 44 डीबी में हम बिजनेस और प्रोफेशन की इनकम का डिस्कशन करते हैं। 45 से लेके 55 ए में हम कैपिटल गेन्स का कवरेज करते हैं एंड 56 से लेके 59 में हम इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस की बातें करते हैं। ये हमारे सीक्वेंस में जाएंगे पांचों हेड्स, और सीक्वेंस में ही आपका पूरा सेक्शन का भी फ्लो बना हुआ है कि 15 टू 21 में सैलरी की बात करो, 22 से 27 में हाउस प्रॉपर्टी की बात करो, 28 से 44 डीबी में PGBP that is profits and gains from business and profession की बात करो, 45 से 55 ए में कैपिटल गेन्स की बात करो एंड 56 से 59 में इनकम फ्रॉम अदर सोर्स की बात करो। गोइंग फॉरवर्ड हम इसे शॉर्ट में बुलाएंगे, जैसे इनकम फ्रॉम सैलरी को सैलरी बोल देंगे, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी को एचपी बोल देंगे, profits and gains from business and profession को पीजीबीपी के नाम से जानेंगे, कैपिटल गेन को सीजी से कहेंगे and income from other source को आईएफओएस बुलाएंगे। These are terms which are regularly used. आपके लिए ये सब्जेक्ट नया है तो आप इन टर्म से फेमिलियर होना चाह रहे हैं। बाकी एक बार आप सीए की दुनिया में प्रॉपरली एंटर कर जाएंगे तो आपके लिए टर्म्स रोज की लैंग्वेज में यूज होने लगेंगे कि उसकी पीजीबीपी इनकम कितनी है, उसकी आईएफओएस इनकम कितनी है, उसकी सैलरी से कितनी कमाई है, उसकी एचपी से कितनी कमाई है, वो सीजी में कितना कमाता है, ये लैंग्वेज यूज की जाएगी। जैसे मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए एक एग्जांपल क्रिएट करता हूं, अगेन ऊपर से करेंगे इस एग्जांपल को क्रिएट। सबसे पहले आप मेरी बात कर रहे हो इंडिविजुअल, तो इंडिविजुअल is a person. मेरा टैक्स रेट फर्स्ट चैप्टर में आपने डिटरमाइन कर लिया कि ये टैक्स रेट होगा मेरी इनकम के ऊपर। अब आप मेरी इनकम निकाल रहे हैं क्योंकि इनकम पे टैक्स रेट लगानी है, तो सबसे पहले आपने मेरा रेसिडेंशियल स्टेटस निकाला। I am a resident, समझो मैं रेसिडेंट निकल के आया एज पर सेक्शन 5 से 9 बी। तो पूरी दुनिया में मैं जो कमाता हूं, पूरी दुनिया में वो इंडिया में टैक्सेबल किया जाएगा क्योंकि मैं रेसिडेंट निकल के आया हूं। तो पूरी दुनिया में समझो सिंपल रखते हैं, मैं सिर्फ इंडिया से ही कमाता हूं, let us keep it simple, मैं सिर्फ इंडिया से ही कमाता हूं, दूसरे देशों से कमाता ही नहीं हूं। तो आपने पूछा सर आप क्या क्या कमाई करते हैं, बताइए। पूरे प्रीवियस ईयर 24-25 में, पूरे फाइनेंशियल ईयर 24-25 जिस इनकम, जिस साल की हम बात कर रहे हैं जिसमें आपने इनकम अर्न की 24-25, उसमें कहां कहां से आपने कमाया? तो मैंने कहा कि मैं है ना राजस्थान में मेरी एक जमीन है, उससे एग्रीकल्चरल इनकम कमाता हूं। मैं एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाता हूं और वो इंस्टीट्यूट के हिसाब से मैं काम करता हूं। इसका मतलब वो इंस्टीट्यूट मेरी एम्प्लॉयर है और मैं उसका एम्प्लॉई हूं। एक प्रॉपर्टी है जो मैंने ले रखी है सूरत में, और सूरत में उस प्रॉपर्टी से मुझे रेंट की कमाई होती है। मैं इसके अलावा पर्सनल लेवल पे कुछ बच्चों को पढ़ाता हूं और उनसे फीस लेता हूं। एक जमीन थी मेरे पास जो मुझसे कई सालों पहले पड़ी थी, जिसे मैंने इस साल बेच के कुछ पैसे बनाए हैं, और बैंक अकाउंट में मेरे कुछ पैसे पड़े हैं जिस पर मेरी ब्याज की कमाई हुई है। अगर आप ठीक से सुने तो मैंने छह सोर्सेज बताए आपको, सिक्स सोर्सेस। कौन से कौन से? एग्रीकल्चरल इनकम हुई है राजस्थान में जो मेरी जमीन है उससे। दूसरा, किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ाता हूं, वो इंस्टीट्यूट मुझे पगार देती है क्योंकि मैं एम्प्लॉय हूं उस इंस्टीट्यूट का। सुबह 9 बजे जाता हूं, शाम को 6 बजे आता हूं, जैसे जैसे वो बोलते हैं वैसे वैसे काम करता हूं।
तीसरा, मेरे पास एक प्रॉपर्टी है सूरत में जिसे मैंने भाड़े पे चढ़ा रखा है, उससे रेंटल इनकम आती है मेरी, रेंट की कमाई होती है मेरी। कुछ बच्चों को शाम को सात से नौ ट्यूशन देता हूं और उससे कुछ रेवेन्यू कमाता हूं, कुछ रेवेन्यू ट्यूशन पढ़ा के फीस लेके बनाता हूं। एक प्रॉपर्टी थी मेरे पास, एक जमीन थी जो सालों से मैं होल्ड कर रहा था, जिसे इस साल मैंने बेच दिया, तो उससे मेरी कोई कमाई हुई है। और मेरा एक बैंक अकाउंट है जिसमें मैं सेविंग्स बैंक अकाउंट में पैसे रखता हूं, उस पर मेरी कुछ ब्याज की कमाई हुई है, इंटरेस्ट की कमाई हुई है। तो मैंने छह सोर्सेज आपको बताए। अब इन छह सोर्सेज को देखो कैसे देखेंगे। पहले मेरा रेसिडेंशियल स्टेटस रेसिडेंट आया, स्कोप के अंदर सब आ गया, ये छह की छह चीजें आ गई सर, स्कोप में सब आ गया। क्यों? क्योंकि मेरा रेसिडेंशियल स्टेटस रेसिडेंट आया तो सब कुछ कवर कर लिया गया। अब जब सब कुछ कवर कर लिया गया तो पहले मैंने पढ़ा एग्जेम्प्ट इनकम। एग्जेम्प्ट इनकम में बहुत सारी बातें दी थी, जिसमें से एक पॉइंट मिला मुझे, एग्रीकल्चरल इनकम एग्जेम्प्ट होता है, एग्रीकल्चरल इनकम पे टैक्स नहीं लगाया जाता। इसका मतलब जो मेरी छह सोर्सेज थी उसमें से एग्रीकल्चरल इनकम उड़ गई, क्योंकि India में कमाई थी तो India की एग्रीकल्चरल इनकम एग्जेम्प्ट होती है, तो उसे भूल जाओ। अब उसे भूल गए तो सर कितनी इनकम बची? पांच। ये पांचों इनकम इन पांचों हेड्स में फिट हो रही है, अलग अलग हेड में फिट हो रही है। जैसे कि मैंने कहा मैं किसी के यहां नौकरी करता हूं, सुबह नौ बजे से लेके छह बजे तक उसके सुपरविजन एंड कंट्रोल में काम करता हूं, तो वहां से जो मुझे रुपए मिले वो मेरे इनकम फ्रॉम सैलरी हेड के अंदर जाएंगे। मेरी जो प्रॉपर्टी है सूरत में जिससे मुझे भाड़े की कमाई होती है, रेंट की कमाई होती है, वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में जाएंगे। मैं जो दो घंटे रोज शाम को अपने हिसाब से बच्चों को पढ़ा के फीस कमाता हूं, वो profits and gains from business and profession, profession की कमाई में जाएगा। मैंने जो जमीन बेची थी जिसे मैं सालों से होल्ड कर रहा था, उसे हम कैपिटल गेन्स के अंदर डालेंगे। एंड जो मेरा बैंक अकाउंट है जिसमें मुझे ब्याज की कमाई हुई, वो मेरी अदर सोर्सेज की इनकम है, साइड की इनकम है। Other sources income from other sources के अंदर उसे क्लासिफाई किया जाएगा। ऐसे जितनी भी इनकम मैं बनाता हूं वो हर इनकम इनमें से किसी ना किसी हेड में जाएगी, अगर वो एग्जेम्प्ट नहीं हुई तो। क्योंकि अगर एग्जेम्प्ट ही हो गई तो, तो कहानी खत्म हो गई, उस पर आप टैक्स ही नहीं लगा सकते। अगर एग्जेम्प्ट नहीं हुई तो इन पांच में से कहीं क्लासिफाई किया जाएगा। तो आपके दिमाग में अब बहुत सारे सवाल आने शुरू हो गए होंगे। सर मेरी है ना शेयर मार्केट में शेयर्स बेच के कमाई हुई, सर मेरी शेयर्स पे डिविडेंड की कमाई हुई, मैंने किसी को उधार दिया था उस पे ब्याज की कमाई हुई, ऐसे बहुत कुछ आना शुरू हो जाएगा। ये जितनी बातें आपके दिमाग में आनी शुरू होगी ये सब किसी ना किसी हेड में डाली जाएगी। तो सर वो पता कैसे चलता है कि कौन से हेड में डाली जाएगी? हर हेड का पहला सेक्शन उस हेड का चार्जिंग सेक्शन है। जैसे इनकम फ्रॉम सैलरी 15 टू 21 का चार्जिंग सेक्शन है 15, income from house property 20 to 27 का चार्जिंग सेक्शन है 22, Profits and gains from business and profession 28 से 44 डीबी का चार्जिंग सेक्शन है 28। कैपिटल गेन्स 45 से 55 ए का चार्जिंग सेक्शन है 45। इनकम फ्रॉम अदर सोर्स 56 से 59 का चार्जिंग सेक्शन है 56। ये पांच चार्जिंग सेक्शंस है। सर आपने सेक्शन नंबर 4 को भी तो चार्जिंग सेक्शन कहा था। सेक्शन नंबर 4 पूरे इनकम टैक्स का चार्जिंग सेक्शन है। और ये जो मैंने पांच सेक्शंस अभी कहे आपको, ये हमारे पांच हेड के हेड सिलेक्शन का चार्जिंग सेक्शन है। जब आप ये पांच चार्जिंग सेक्शन पढ़ लेंगे ना, तब आपको पता चल जाएगा कि कौन सी कौन सी इनकम को कौन से कौन से हेड में डाला जाता है। सर इससे फर्क क्या पड़ेगा, किसी भी हेड में डालो सर, इससे अच्छा तो हमारा अकाउंट्स है। अकाउंट्स बोलता है कोई भी इनकम है क्रेडिट साइड ऑफ पीएनएल डाल दो, सिंपल। अरे वो अकाउंट्स का तरीका है, यहां हम प्रॉफिट निकालने की कोशिश नहीं कर रहे, टैक्सेबल इनकम निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और हर इनकम को कंप्यूट करने का तरीका अलग होता है। हाउस प्रॉपर्टी कुछ खर्चे अलाउ करेगा, profits and gains from business and profession कुछ अलाउ करेगा, शायद कुछ नहीं करेगा। हर हेड का अपना तरीका है कैलकुलेट करने का, एंड देयरबाय सही हेड का सिलेक्शन बड़ा जरूरी हो जाता है। अगर आप गलत हेड सिलेक्ट करेंगे तो आप गलत इनकम कंप्यूट कर बैठेंगे। तो this is not like accounts कि सारी इनकम को एक साथ टोटल कर दो और बता दो आपका प्रॉफिट कितना है। That is not how it works. यहां पर आपको हर इनकम को सही हेड के अंदर क्लासिफाई करना पड़ता है। एक बार जब सारी इनकम्स पांचों हेड में हम क्लासिफाई करना सीख जाएंगे, तब इसे क्लोज करो और क्लोज करके इसके नीचे लिखो, हम दो चैप्टर्स पढ़ेंगे, chapter 5 and chapter number 6। Chapter number 5, clubbing of income, section 60 to 65। आपका पहला लैंडस्केप पेज यूज हो गया होना चाहिए अभी तक। आप सेकंड लैंडस्केप पेज में एंटर अगर कर रहे हो तो सेकंड लैंडस्केप पेज में एंटर कर जाओ, जो हमने टू पेज लिया था। तो clubbing of income section number 60 to 65 and दूसरा set off and carry forward and set off of losses, section number 70 to 80। दो चार छोटे छोटे चैप्टर्स आएंगे हमारे। इन दोनों चैप्टर्स को मैं स्पेशल चैप्टर्स का नाम देता हूं। पहला clubbing of income section number 60 to 65 and दूसरा set off and carry forward and set off of losses. Losses word को सर्कल करना, सेक्शन नंबर 70 टू 80। जिन दोनों चैप्टर्स को कंप्लीट करने के बाद जो नंबर आता है उसे हम कहते हैं gross total income, bracket में GTI, gross total income. Sir इन दो चैप्टर्स में क्या कवर किया जाएगा? ये दोनों चैप्टर्स स्पेशल चैप्टर्स हैं, ये कुछ रिस्पेक्टिव केसेस या सिचुएशंस में ही लागू होते हैं। अगर समझो वो सिचुएशंस आई ही नहीं तो ये दो चैप्टर किसी काम के नहीं है। सीधे पांचों हेड को जोड़ दो, जो पांचों हेड में इनकम निकाली, सैलरी में निकाली, हाउस प्रॉपर्टी में निकाली, पीजीबीपी में निकाली, सीजी में निकाली, आईएफओएस में निकाली, इसको जोड़ दो और आपके पास जो तैयार होके आया उसे बुलाया जाएगा gross total income. Simple language में हम उसे जीटीआई के नाम से जानते हैं। पर सर ये दो चैप्टर्स हैं क्या? समझना, these are special chapters. जैसे क्लबिंग ऑफ इनकम के बारे में थोड़ा सा ब्रीफली कवर करते हैं, जो सेक्शन नंबर 60 से 65 के अंदर कवर किया हुआ है। मेरे पास एक प्रॉपर्टी है जिससे मुझे भाड़े की कमाई हो रही है, एक प्रॉपर्टी है जिससे मैं भाड़ा कमा रहा हूं, तो वो मेरे हाउस प्रॉपर्टी के हेड में टैक्सेबल हो रहा है, उसे हाउस प्रॉपर्टी के अंदर टैक्स किया जा रहा है। या ऐसा समझो मेरे पास कोई जमीन है और उस जमीन से मैं कोई भाड़ा कमा रहा हूं, तो अगेन उसे भी टैक्स किया जा रहा है। तो मुझे क्या लगा कि क्यों ना मैं इस प्रॉपर्टी को अपनी वाइफ को ट्रांसफर कर दूं, क्यों ना मैं इसे अपनी स्पाउस को ट्रांसफर कर दूं। स्पाउस यानी हस्बैंड या वाइफ, अगर मेल के एंगल से देख रहे हो तो वाइफ, और अगर फीमेल के एंगल से देख रहे हो तो हस्बैंड, उसे हम स्पाउस कहते हैं। तो मैं क्यों ना अपनी वाइफ को इसे ट्रांसफर कर दूं, गिफ्ट दे दूं। क्यों सर, गिफ्ट देने से क्या होगा? गिफ्ट देने से यह होगा कि ये इनकम जो मुझे मिल रही थी वो मुझे नहीं मिलेगी, वो मेरी स्पाउस को मिलेगी। और अगर वो मेरी स्पाउस को मिलेगी तो स्पाउस के हाथ में टैक्सेबल होगी, मेरे हाथ में तो टैक्सेबल होगी नहीं। तो सर फर्क क्या पड़ेगा, आपके हाथ में हो या स्पाउस के हाथ में हो, बात तो एक ही है ना। बात एक ही नहीं है, फर्क ये पड़ रहा है कि मेरी फाइल में पहले से बहुत ज्यादा इनकम है, और आप जानते हैं हमारे देश में हम progressive system of taxation follow करते हैं। What is progressive system of taxation? Higher the income, higher is the tax rate. जैसे जैसे कमाई बढ़ती है वैसे वैसे टैक्स रेट बढ़ता है। मेरी जो वाइफ है, समझो उनकी फाइल में उतनी इनकम नहीं है, तो अगर उनके हाथ में इनकम आएगी तो उनको लोअर टैक्स रेट लगेगा, मेरे हाथ में आएगी तो हायर टैक्स रेट लगेगा। जबकि है तो घर की ही बात, उनके हाथ में आए या मेरे हाथ में। तो अगर टैक्स रेट पे इंपैक्ट आता है तो मेरी कोशिश क्या होगी कि मैं इस तरीके से अपनी इनकम्स को मेरी स्पाउस को या रिलेटिव्स को ट्रांसफर कर दूं। अगर आपने ऐसे अपनी इनकम्स को ट्रांसफर करने की कोशिश की तो क्लबिंग का चैप्टर लग जाएगा। आपको क्लब, क्लब का वर्ड का मतलब समझ आएगा कि भले इनकम उनको मिली है, भले इनकम उनको मिली है, स्टिल वो मेरी फाइल में टैक्स की जाएगी। इसे कहते हैं इनकम को क्लब करना, यानी भले इनकम दूसरे की फाइल में गई हो, स्टिल उसे आपकी फाइल में टैक्स कर दिया जाता है। ऐसी जितनी भी मिसचिफ्स हैं उनको कवर करने के लिए सेक्शन 60 से 65 बनाया हुआ है। तो जब हम क्लबिंग का चैप्टर पढ़ेंगे तो ऐसे कई तरह के मिसचिफ्स पढ़ेंगे और उसके अंदर हम कवरेज करेंगे कि कैसे लॉ बना के उसे रोकने की कोशिश की जाती है। सर दूसरा चैप्टर क्या होगा? Set off and carry forward and set off of losses.
समझना, ऊपर पांच हेड्स हैं, पांच हेड्स में ये पॉसिबल है ना कि किसी हेड में लॉस आया और किसी में गेन आया। फॉर एग्जाम्पल पीजीबीपी, पीजीबीपी में लॉस आ गया, पीजीबीपी में, और कैपिटल गेन में गेन आ गया। It's very much possible कि पीजीबीपी में नुकसान हो गया, बिजनेस में फायदा हो जरूरी थोड़ी है, नुकसान हो गया, बाकी हेड्स में कोई इनकम नहीं है। पीजीबीपी में समझो लॉस है चार लाख का और कैपिटल गेन में फायदा है पांच लाख का। तो क्वेश्चन क्या उठता है कि सर जो पीजीबीपी का चार लाख का लॉस है, क्या वो कैपिटल गेन पांच लाख के सामने सेट हो सकता है? हां या ना? वो सेक्शन नंबर 70 टू 80 में लिखा होगा। अगर 70 टू 80 ने कहा हो सकता है तो सेट ऑफ हो गया, पर अगर सेट नहीं हो पाया तो 70 टू 80 में लिखा होगा इसे नेक्स्ट ईयर कैरी कर लो, और नेक्स्ट ईयर कैरी करके बताएंगे इसे किसके सामने सेट किया जाएगा। ये चैप्टर लॉसेस का चैप्टर है। अगर पांचों हेड में से किसी भी हेड में लॉस है तो ही आपको 70 टू 80 पढ़ना होता है। अगर पांचों में गेन है तो चुपचाप ऐड कर दो, आपका ग्रॉस टोटल इनकम निकल के आ जाएगा। लेकिन अगर एक भी जगह लॉस है तो आपको सेक्शन 70 टू 80 रीड करना पड़ेगा, तब हमें पता चलेगा कि उसे सेट ऑफ किया जाएगा या अगले साल कैरी करके अगले साल सेट ऑफ किया जाएगा। उसके प्रोसीजर्स हमें कवर करने होंगे। ये हो जाने के बाद हमारा ग्रॉस टोटल इनकम निकल के आएगा और उस ग्रॉस टोटल इनकम में से हम लेस करना सीखेंगे deductions under chapter 6A। Deductions under chapter 6A, section number 80A to 80U. 80A to 80U, deductions under chapter 6A. ये जो चैप्टर 6A है ना, ये इनकम टैक्स एक्ट के तहत चैप्टर नंबर है, इसीलिए मैंने लिखाया ही इसे चैप्टर 6A। और हमारी सीक्वेंसिंग में भी कोइंसिडेंटली ये 6 के बाद आया है। ये तो बाकी हम सिर्फ नंबरिंग दे रहे थे, बाकी आपको मैं कोई आपको इनकम टैक्स के चैप्टर्स लिखाने की कोशिश नहीं कर रहा था, लेकिन यहां थोड़ा जरूरी होता है, इसीलिए मैंने इनकम टैक्स एक्ट के अंदर जो चैप्टर नंबर है जिसमें सेक्शन नंबर 80A to 80U chapter 6A में दिया है, हमने उसे एग्जैक्टली मेंशन किया, तो हम भी इसे 6A ही नाम देंगे ताकि हमें ध्यान में भी वैसे ही रह जाए। 6A chapter में डिडक्शंस प्रोवाइड किए हैं। सर ये डिडक्शंस क्या है भला? आपने ऊपर इनकम्स ले ली सारी, जीटीआई निकल के आ गया। जीटीआई आ जाने के बाद गवर्नमेंट कुछ बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है। गवर्नमेंट कहती है कि अगर ये वाली इन्वेस्टमेंट करोगे ना, ये वाला खर्चा करोगे ना, तो पहले हम उससे लेस करने देंगे, फिर जो इनकम आएगी उस पर टैक्स लगाएंगे। तो बेनिफिट हो गया। जैसे समझो मेरी 10 लाख की ग्रॉस टोटल इनकम आई, अगर कोई बेनिफिट नहीं होता तो 10 लाख पे टैक्स लग गया होता। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या बोला, एलआईसी का प्रीमियम भरा है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पैसा डाला है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में पैसा डाला है, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम का पेमेंट किया है, किसी को डोनेशन किया है, किसी ट्रस्ट वगैरह को, पीएम केयर्स में पैसा डाला है, तो हम आपको बेनिफिट देंगे, पहले उसका डिडक्शन देंगे। तो समझो मैंने दो लाख का ऐसे खर्चा किया है, तो दस लाख माइनस दो लाख करके मेरा जो टैक्स है वो आठ लाख पे लगाया जाएगा, ना कि दस लाख पे लगाया जाएगा। तो हम इस चैप्टर के अंदर कौन से डिडक्शंस मिलते हैं, कितने डिडक्शंस मिलते हैं, उसका कवरेज करेंगे सेक्शन नंबर 80 ए से लेके 80 यू के अंदर। That is our deductions under chapter 6 A. और फिर जो आएगा उसे हम कहेंगे टोटल इनकम या फिर टैक्सेबल इनकम। इसे टोटल इनकम बुलाया जाएगा या फिर टैक्सेबल इनकम बुलाया जाएगा, जिसपे आप फाइनली टैक्स रेट्स लगाएंगे जो आपने चैप्टर नंबर वन में पढ़ा होगा, और वो लगा के हमारा टैक्स लाइबिलिटी निकल के आएगा, जिसे हम चैप्टर नंबर सेवन का नाम दे रहे हैं कि टोटल इनकम का फाइनल कंप्यूटेशन हुआ। मतलब आप समझना, यहां जाके आपको फाइनली ये नंबर मिलेगा जो आप टोटल इनकम निकालने चले थे। पर्सन का टैक्स रेट तो आप पहले ही जान चुके थे फर्स्ट चैप्टर में, लेकिन टोटल इनकम निकालते निकालते चैप्टर सेवन तक आप पहुंच गए होंगे हमारे सारे चैप्टर्स में से, जहां टोटल इनकम पे फिर वो टैक्स रेट लगाएंगे जो हमने ऊपर फर्स्ट चैप्टर के अंदर ही डिटरमाइन कर लिया था, डिपेंडिंग अपॉन कौन सा पर्सन है उसके हिसाब से वो टोटल इनकम कहो या टैक्सेबल इनकम कहो, या कई लोग इसे नेट टैक्सेबल इनकम भी कहते हैं, वो आपके निकल के आ जाएगी जिसपे टैक्स फाइनली लगाया जाएगा। मतलब अगर ब्रीफली एक बार देखें तो आपने क्या किया, यहां पर पहले रेसिडेंशियल स्टेटस निकाला, स्कोप डिटरमाइन किया सेक्शन नंबर फाइव से लेके नाइन बी के तहत, वो डिटरमाइन करके एग्जेम्प्ट इनकम्स निकाली जिसको उड़ा देंगे, एग्जेम्प्ट इनकम उड़ गई तो फिर एग्रीगेशन किया इनकम्स को पांच हेड्स में, पांच हेड्स में एग्रीगेशन किया, फिर दो स्पेशल चैप्टर्स पढ़े, ग्रॉस टोटल इनकम निकल के आया, ग्रॉस टोटल इनकम में से कुछ डिडक्शंस दिए, कुछ बेनिफिट्स दिए चैप्टर सिक्स ए के, और फिर आपकी टोटल इनकम निकल के आई। जिस टोटल इनकम पे आपने टैक्स रेट लगाया तो उसके नीचे लिखो निकल के आएगी total tax liability in assessment year, क्योंकि ये सब तो प्रीवियस ईयर खत्म हो जाने के बाद करेंगे आप, जिसको आप चैप्टर नंबर एट का नाम दे दें, total tax liability in assessment year. आपकी असेसमेंट ईयर की टोटल टैक्स लायबिलिटी निकल के आएगी कि प्रीवियस ईयर की इनकम पे टैक्स रेट लगाया आपने और आपकी असेसमेंट ईयर में साल खत्म हो जाने के बाद इतनी टोटल टैक्स लायबिलिटी निकल के आई है जो आपको सरकार को पे करनी पड़ेगी। अब प्रैक्टिकली क्या होता है, टोटल टैक्स लायबिलिटी में से आपको लेस करना होता है टीडीएस, टीसीएस और advance tax during previous year, section number 190 से लेके 219, TDS, TCS, advance tax during the previous year, which is your chapter number 9 in our discussion, not as per Income Tax Act, as per our sequencing, क्योंकि आपके सिलेबस में सारे नहीं हैं, कुछ ही हैं, क्योंकि मैंने कहा आपको बहुत सारे चैप्टर्स हैं इनकम टैक्स एक्ट में, 298 सेक्शंस हैं, वो सारे तो है नहीं, तो आप सीधे जंप करके किस पे चले जाते हैं, 190 टू 219, TDS, TCS, advance tax during the previous year. समझाता हूं होता क्या है। आप जब प्रीवियस ईयर में कमा रहे होते हैं और समझो आपने 10 लाख कमाया और फिर असेसमेंट ईयर में आपको कहा जाए कि 10 लाख पे आपको 30 टका टैक्स देना है, 3 लाख देना है, तो बहुत दुखेगा, बहुत जोर से दुखेगा। आज कैलकुलेटर पे निकालते वक्त शायद नहीं दुखेगा, जिस दिन खुद कमाओगे ना, खुद की इनकम में से इतना देना पड़ेगा, उस दिन बहुत दुखेगा। तो एक साथ जब 3 लाख देना आएगा ना, तो आप परेशान हो जाओगे और आपको ऐसा लगेगा कि यार मुझे नहीं देना, दिमाग में इवेजन का ख्याल आएगा और सारे गलत ख्याल आएंगे, जिससे आप मुसीबत में पड़ जाओगे। इसीलिए गवर्नमेंट करती क्या है, प्रीवियस ईयर में ही, प्रीवियस ईयर में ही 3 हथियार यूज करती है, tax deducted at source, tax collected at source and advance tax, जिसके थ्रू आपसे थोड़ा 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 करके टैक्स लेती रहती है। और फिर जब साल खत्म होता है तब जब आपको पता चलता है 3 देने हैं, तो यह पता चलता है कि 2.5 तो ये पहले ही ले चुके हैं, थोड़ा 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 करके, धीरे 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 करके in the form of TDS, TCS, advance tax. तो अल्टीमेटली आपको देने खाली 85 पड़ते हैं। तो ह्यूमन साइकोलॉजी कैसे वर्क करती है, इंसान कैसे सोचता है कि 50,000 ही लगा, जबकि लगा 3 ही है, लेकिन वो थोड़ा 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 करके गवर्नमेंट ने आपसे ले लिया अक्रॉस द प्रीवियस ईयर। तो सर ये थोड़ा थोड़ा करके कैसे लेती है, उसी को हम सेक्शन नंबर 190 से लेके 219 के अंदर डिस्कस करते हैं, जिसे हम टीडीएस, टीसीएस और एडवांस टैक्स 3 फॉर्म्स के अंदर कवर करते हैं। एंड इसीलिए असेसमेंट ईयर में जब टोटल टैक्स लायबिलिटी निकल के आती है तो उसमें से जितना ले चुके हैं उसे आप लेस कर देते हो, तो लेस करने के बाद जो आता है उसे हम बुलाते हैं नेट टैक्स पेएबल और रिफंडेबल। भाई ऐसा भी हो सकता है ना कि 3 लाख आया और इन्होंने 3.5 ले लिया था आपसे, तो 50,000 उनको वापस करना पड़ जाएगा ना, तो रिफंडेबल आ जाएगा। और अगर 3 लाख लेना था और 2.5 ले चुके थे, 2.5 ले चुके थे, तो 50,000 का आपका पेएबल निकल के आ जाएगा कि 50,000 आपको और सरकार को पे करना है इन द असेसमेंट ईयर। तो टीडीएस, टीसीएस, एडवांस टैक्स के कई रूप होते हैं, उन सारे रूपों को हम सेक्शन 190 से लेके 219 के अंदर रीड करने वाले हैं। जैसे कि एक सिंपल एग्जांपल ले लूं तो कौन बनेगा करोड़पति, कौन बनेगा करोड़पति में जब कोई कंटेस्टेंट गेम खेलता है तो गेम खेलते वक्त जब वो सवालों के सही जवाब देते रहते हैं और वो एक करोड़ जीत जाते हैं, तो अमिताभ बच्चन जी जोर से चिल्लाते हैं, एक करोड़, एक करोड़, आप करोड़पति बन गए। और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको टीवी पे ऐसा दिखाया जाता है कि ये देखिए इनके बैंक अकाउंट में हमने एक करोड़ ट्रांसफर किए। तब उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ध्यान देना, नीचे एक छोटी सी पट्टी निकलती है, फटाफट निकल जाती है। उस पट्टी पे लिखा होता है it is subject to taxes, this is only for demonstration purpose. Reality में उनके बैंक अकाउंट में एक करोड़ गई नहीं है, ये तो खाली वो सेंसेशन क्रिएट करने के लिए, एक फीलिंग क्रिएट करने के लिए, ऑरा क्रिएट करने के लिए दिखाते हैं देखिए गए, जबकि वो कर नहीं सकते ऐसा। क्यों? क्योंकि इस एक करोड़ पे फ्लैट थर्टी परसेंट का टीडीएस लगता है। थर्टी परसेंट का टीडीएस, ये बात सेक्शन 194 बी के अंदर लिखी हुई है। एंड देयरबाय आपको मिलते सत्तर लाख ही है, एक करोड़ मिलते ही नहीं है। मतलब जब बोलते हैं करोड़पति बन गए, झूठ बोलते हैं, क्योंकि थर्टी लाख तो उस पर टैक्स लग जाता है, वो वहीं डिडक्ट कर लिया जाता है during the previous year, during the previous year deduct कर दिया जाता है और सरकार को जमा कर दिया जाता है। और अब असेसमेंट ईयर में जब आप अपना रिटर्न बनाते हो सरकार को भरने के लिए, तब आप इस थर्टी लाख का क्रेडिट लेते हो, जिसे हम टीडीएस का क्रेडिट बोलते हैं, कि इतना तो मैं पहले ही भर चुका था, तो मेरा अगर पैंतीस लाख भरना है तो तीस लेस हो गया तो पांच ही भरना है, मुझे अगर पच्चीस ही भरना था तो तीस लेस हो गया तो पांच का रिफंड मिलेगा मुझे। उसे हम नेट टैक्स पेएबल या रिफंडेबल कहते हैं, जो हम टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स के चैप्टर में पढ़ेंगे। ये जो भी नेट टैक्स पेएबल रिफंडेबल आया, इसके लिए आप फाइल करते हैं return of income, section 139 to 140B, return of income, that will be our last chapter of CA intermediate, जिसे मैं टेंथ चैप्टर का नाम दे रहा हूं। आपको इन सारी जगहों पे सिर्फ एक चैप्टर सिक्स से ध्यान में रखना है, हाँ, बाकी चैप्टर नंबर याद नहीं रखने, वो तो खाली आपको फ्लो बनाने के लिए मैंने रोमन नंबर में दिया है। सिर्फ एक ही जगह आपको चैप्टर नंबर ध्यान में रखना है, चैप्टर सिक्स से, बाकी आपको नंबर्स नहीं ध्यान में रखने हैं। सेक्शन नंबर्स रखने हैं, वो तो हम क्लास में इतनी बार रिपीट करेंगे, बार बार डिस्कस करेंगे तो याद हो जाएंगे, वो कोई मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ सुनने में एक बार के लिए लग रहा है बहुत है, बहुत नहीं है, रिपीट करते करते कंसिस्टेंटली पढ़ेंगे तो होंगे। आप रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करते हैं। रिटर्न ऑफ इनकम कब फाइल किया जाता है? In the assessment year, section 139 से लेके 140 बी के तहत आपका रिटर्न ऑफ इनकम फाइल होता है, जिसमें आप बताते हैं एग्जैक्टली कि सैलरी से इतनी इनकम है, एग्जेम्प्ट इनकम इतनी है, हाउस प्रॉपर्टी से इतनी इनकम है, डिडक्शन इतना लिया हमने, टोटल इनकम इतनी आई हमारी। एक स्टेटमेंट जिसमें आप पूरा का पूरा समरी दे रहे हैं कि इस इस तरीके से मैंने मेरी कमाई की है और वो मैं सरकार को सबमिट कर रहा हूं उनकी जानकारी के लिए कि मेरे सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है, क्योंकि उस रिटर्न ऑफ इनकम के बेसिस पे हो सकता है डिपार्टमेंट आपको नोटिस भेजे कि आपने सब सही नहीं किया है। हो सकता है कि उस रिटर्न को यूज करके गवर्नमेंट अपनी पॉलिसीज बनाए, क्योंकि उसी से तो स्टैटिस्टिकल डेटा मिलता है कि लोग कौन से सोर्सेज से कमा रहे हैं, उसी स्टैटिस्टिकल डेटा के बेसिस पे तो पॉलिसीज बनाई जाती है। इसीलिए वो जो रिटर्न ऑफ इनकम फाइल होता है वो एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, जिसे फाइल करने की एक ड्यू डेट होती है। जैसे इस रिटर्न ऑफ इनकम को फाइल करने की एक ड्यू डेट होती है, आपको ड्यू डेट तक रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करनी होती है। यहां दो ड्यू डेट्स होती है जो आपके लिए काम की होती है। एक ड्यू डेट होती है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 2025 और दूसरी ड्यू डेट होती है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2025। आपके लिए इंटर लेवल पे ऐसे तीन होती है, पर इंटर लेवल पे दो ही काम लगती है, thirty first of July and thirty first of October. इसीलिए आप देखोगे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के महीने एक प्रैक्टिसिंग सीए जो टैक्सेशन के डोमेन में प्रैक्टिस करता है उसके लिए काफी हैवी सीजन वाले महीने होते हैं, क्योंकि ज्यादातर काम ही इन महीनों में होता है जब रिटर्न फाइलिंग हो रही होती है। सर दो डेट्स क्यों हैं? एक इकतीस जुलाई है और एक इकतीस अक्टूबर है। कुछ लोगों को टैक्स ऑडिट करानी पड़ती है पीजीबीपी हेड में, profits and gains from business and profession में, जो एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। तो उनको क्योंकि ऑडिट भी करानी होती है, रिटर्न भी फाइल करना होता है, उनको एक्सटेंडेड ड्यू डेट है, थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक की ड्यू डेट है। और जो सैलरीड पर्सन होता है, जिसकी कोई बिजनेस बिजनेस नहीं है, उसको ऑडिट वॉडिट नहीं करानी, तो उसका सिंपल है, सैलरी इनकम पे टैक्स भरना है। तो उस केस में हम due date thirty first of July follow करते हैं। मतलब आप ऐसा बोल सकते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई पे non audit and thirty first of October पे ऑडिट। ये दो अलग अलग केसेस हो गए आपके। बहुत डिटेल में तो देखो हर चीज हमें आगे जाके पढ़नी है, समझने की कोशिश करना। अभी तो हम सिर्फ फ्लो बना रहे हैं, सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग ले रहे हैं। जैसे होता है ना, पिक्चर दिखाने के पहले ट्रेलर दिखाया जाता है, तो आपको इस सेशन में मैं सिर्फ ट्रेलर दिखा रहा हूं कि भाई हाँ, आने वाले इतने समय में हम ये सारी पिक्चरें देखेंगे। बट एज ऑफ नाउ खाली आपको ट्रेलर में पता चल जाना चाहिए कि पिक्चर कितनी इंटरेस्टिंग है, देखने में कितना मजा आएगा। क्योंकि जैसे ये दस चैप्टर आपके कंप्लीट हुए, आप आपका या किसी भी और पर्सन का रिटर्न ऑफ इनकम भरने के योग्य हो जाएंगे, आप खुद भरने की पोजीशन में आ जाएंगे, आपको सारी मेन बातें कवर कर दी गई होगी। ऑब्वियसली सारी बातें नहीं कवर हुई है क्योंकि फाइनल में और भी बहुत कुछ आएगा, इसके आगे के प्रोसीजर्स आएंगे, क्योंकि रिटर्न के बाद असेसमेंट होती है, अपील होती है, रिवीजन होती है, पेनल्टीज लगती है, वो सब फाइनल में है। पर जो मेन बातें हैं वो तो इंटर में आपको बेसिक्स में पढ़ाई दी जाती है, ताकि आप इंटर क्लियर करके आर्टिकलशिप में उन्हें अप्लाई करना प्रैक्टिकली सीख सकें, सच में रिटर्न ऑफ इनकम्स बना सकें। तो हमारा discussion chapter number 10 return of income section number 139 से लेके 140 बी जो हम असेसमेंट ईयर में भरेंगे, वहां पे हमारा कंप्लीशन होगा, जिसमें आप देखो तो सब सीक्वेंस में गया है, पर यहां सेक्शन नंबर 60 टू 65 और 70 टू 80 के बीच में एक छोटा सा स्पेशल चैप्टर और आएगा, सेक्शन 68 एंड 69।
अनडिस्क्लोज्ड सोर्सेस, इन दोनों के बीच में यहां लिख लेना अनडिस्क्लोज्ड सोर्सेस, सेक्शन नंबर 68, 69। ये क्या होता है भाई? ये सारे हेड्स ऑफ इनकम दिए हुए हैं, ये सारी चीजें दी हुई है कि आप खुद डिस्क्लोज करें। सरकार थोड़ी बोलेगी कि आप अपनी इनकम बताओ, सरकार बोलेगी कि आपको, सरकार थोड़ी बोलेगी कि हम आपकी इनकम बताएंगे, सरकार बोलेगी आप अपनी इनकम खुद बताओ और इस इनकम पे टैक्स भरो। हम तो जानते ही हैं, हमारे पास तो बहुत तरीके हैं आज के वक्त में आपकी इनकम डिटरमाइन करने के, लेकिन आप खुद सब कुछ करो। और अगर हमें पता चला कि आपने सब कुछ नहीं बताया तो फिर आपके साथ हम बहुत गलत करेंगे। आपके साथ जो हम बहुत गलत करेंगे ना, वो सेक्शन नंबर 68 और 69 में दिया है। अरे तुमको लूट लेंगे, तुमको खत्म कर देंगे। अनडिस्क्लोज सोर्सेज मतलब आपने डिस्क्लोज नहीं किया था और आप पकड़े गए, आप पकड़े गए तो सेक्शन 68 69 में 78% का टैक्स लिया जाता है इफेक्टिवली। 78%, यानी 1 करोड़ की चोरी पकड़ी गई होगी तो 1 करोड़ में से ये 78 लाख टैक्स मांग लेंगे। इंटरेस्ट अलग, पेनल्टी अलग, वो तो लगेगी, उसके अलावा खाली टैक्स ही इतना मांग लेंगे, बचेगा ही नहीं, तुम नुकसान में आ जाओगे उल्टा जितना तुमने चुराया होगा। वो एक स्पेशल चैप्टर होगा हमारा, साइड का चैप्टर होगा अनडिस्क्लोज्ड सोर्सेज। बाकी अदरवाइज हमारा ये फ्लो मेंटेन होने वाला है जो आपको दिख रहा है। सेक्शन नंबर 80 यू तक तो पूरा है, 1 से लेके 80 यू तक करीब करीब पूरा है, और फिर 190 से 219 टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स का है, और 139 से 140 बी रिटर्न ऑफ इनकम का है। इसके अलावा बाकी जितने सेक्शंस हैं टिल सेक्शन 298 वो सब सीए फाइनल में है। ये तो है ही, उसके अलावा वो सब सीए फाइनल में रखे हुए हैं। एक बार क्विकली हम इसे थोड़ा सा समराइज करते हैं, आपने क्या लिखा, अभी क्या कवर किया, स्टार्ट कैसे किया था। Section number 1, it extends to the whole of India. Section number 2, need पड़े तब तब डेफिनेशंस पढ़ेंगे। सेक्शन नंबर 3, वो इनकम, वो ईयर जिसमें आपने इनकम अर्न किया, प्रीवियस ईयर आपका 24-25, section number 3। Section number 4, charging section, पहले हर पर्सन की टैक्स रेट देख लो और उस टैक्स रेट को टोटल इनकम पे लगा दो। तो हमने बोला पर्सन मतलब 2 क्लॉज 31, टैक्स रेट मतलब फाइनेंस एक्ट बताएगा, that is your first chapter. और अब टैक्स रेट पर्सन की पता चल गई तो टोटल इनकम निकालो। टोटल इनकम निकालने के लिए सेक्शन 5 से लेके 9B पहले रेसिडेंशियल स्टेटस निकालो, रेसिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पे स्कोप डिफाइन करो। स्कोप डिफाइन हो गया तो ये नहीं टैक्स हो जाएगा, स्कोप डिफाइन हो गया तो हो सकता है वो एग्जेम्प्ट हो जाए। सेक्शन नंबर 10, 11, 12, 13 आपको पढ़ना अभी खाली सेक्शन नंबर 10 है, एग्जेम्प्ट हो गया तो निकाल के फेंक दो। अब जो बच गया वो सब टैक्स हो सकता है, टैक्स हो सकता है तो कितना टैक्स होगा उसके लिए 5 हेड्स पढ़ने पड़ेंगे। एग्रीगेशन ऑफ इनकम करना होगा सेक्शन 14 के तहत। Section 15 to 21 salary, charging section is section 15। Section 22 to 27 house property, charging section is section 22।
Section 28 to 44 DB, PGBP, charging section is section 28. Section 45 to 55A, capital gain, charging section is section 45. Section 56 to 59, income from other source, charging section is section 56. जिससे आपको पता चलेगा ये हेड पढ़ना है और उस हेड की तरफ कंप्यूटेशन होगी। कंप्यूटेशन हो गई, फिर आपने कुछ मिसचिफ की थी तो क्लबिंग लग सकता है, सेक्शन नंबर 60 टू 65। आपने कुछ चीजें दिखाई ही नहीं थी पर निकल के आई तो अनडिस्क्लोज सोर्सेज में टैक्स होगा, सेक्शन 68 एंड 69। आपके किसी हेड में लॉस आया तो उस लॉस को किसी और हेड के गेन के सामने सेट करोगे या कैरी करके सेट करोगे, सेक्शन नंबर 70 टू 80। ये सब करने के बाद टोटल लगाओगे तो जो आएगा उसे हम कहेंगे gross total income. Gross total income में से आपको कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे, डिडक्शंस अंडर चैप्टर 6A, 80A से लेके 80U का हमारा कवरेज, एंड then जो मिलेगा that is our total income, also known as taxable income, also known as net taxable income. ये टोटल इनकम पे आप वो टैक्स रेट लगाएंगे जो आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ी थी, और वो टैक्स रेट लगाने के बाद आएगी टोटल टैक्स लायबिलिटी। लेकिन इस टोटल टैक्स लायबिलिटी में से आप कुछ टैक्सेस तो पहले ही भर चुके होंगे, भर चुके होंगे, उन्हें हम बुलाते हैं टीडीएस, टीसीएस और advance tax during the previous year भर चुके होंगे। सेक्शन 190 से लेके 219 के तहत आप उसे लेस कर देंगे। लेस करने के बाद जो बचेगा वो आपका नेट टैक्स पेएबल या नेट टैक्स रिफंडेबल होगा। असेसमेंट ईयर में करेंगे आप ये सब, और फिर आप सरकार को भरेंगे स्टेटमेंट जिसे हम बुलाते हैं रिटर्न ऑफ इनकम। अगर ऑडिट नहीं होती तो 31 जुलाई ऑफ द असेसमेंट ईयर तक भरेंगे आप, तो आपके लिए 31 जुलाई 2025 हो गया। और अगर ऑडिट होती है तो 31 अक्टूबर 2025 तक आप उसे भरेंगे ऑफ द असेसमेंट ईयर, तब जाके आपका कंप्लीशन होगा एज पर सेक्शन 139 से लेके सेक्शन नंबर 140 बी का हमारा डिस्कशन है। ये जो आपने पूरा का पूरा फ्लो देखा ना, ये हमें नेक्स्ट क्लास से पढ़ना शुरू करना है। इस क्लास में हमने इनकम टैक्स के सिलेबस फ्लो का ओरिएंटेशन लिया। एक होता है इंडेक्स देखना, आपने इंडेक्स देखा है लेकिन इंडेक्स को इस तरीके से नहीं कि बस 10 चैप्टर क्या है, 10 चैप्टर का लॉजिकल फ्लो। तो आप इसे ऐसे नहीं पढ़ सकते कि आपने पहले कैपिटल गेन पढ़ लिया, पढ़ोगे तो लॉजिकल क्लैरिटी नहीं मिलेगी। लॉजिकल क्लैरिटी चाहिए तो पढ़ना कहां से शुरू करते हैं कि सर पहले टैक्स रेट बता दो, ताकि इनकम निकालते वक्त हमें आइडिया लगे कि कैसे टैक्सेस कैलकुलेट होते हैं, ताकि उसका लॉजिक पता चले। फिर रेसिडेंशियल स्टेटस पढ़ो, फिर एग्जेम्पशंस पढ़ो, फिर हेड्स पढ़ो, फिर जीटीआई आएगा, फिर डिडक्शंस पढ़ो, फिर टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स पढ़ो, और लास्ट लास्ट में रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करो। That will be our flow. ये हमारा पूरा का पूरा इनकम टैक्स फ्लो वर्क करने वाला है। डे वन को ये समझ आ जाए ना तो बहुत अच्छा होता है। बड़ा दुर्भाग्य होता है कि हम कई बार सीए फाइनल के बच्चे से भी बात करते हैं, सीए कंप्लीट कर लेते हैं जो न्यूली, उनसे भी बात करते हैं, और उनको बेसिक सवाल भी पूछते हैं ना कि सेट ऑफ कब होता है, set off of losses GTI के पहले या जीटीआई के बाद।
तो उसका भी सही जवाब नहीं मिलता हमें, क्योंकि बेसिक बैकग्राउंड प्रॉपर नहीं होता। चैप्टर के अंदर क्या है वो पता चल चुका है, लेकिन उसका लॉजिकल फ्लो नहीं पता। तो आपसे कोई पूछे सर सेट ऑफ कब होता है, तो आपको पता चलना चाहिए सर वो तो जीटीआई के पहले होता है। सेट ऑफ करोगे फिर जीटीआई आएगा ना, उसके बाद थोड़ी सेट ऑफ किया जाएगा, उसके बाद तो डिडक्शंस होते हैं। इस तरीके से आपको वो क्लैरिटी बिल्ड करने के लिए हमने इस तरीके से पूरा लॉजिकल फ्लो का डिस्कशन किया है। हम आने वाले सीरीज ऑफ लेक्चर्स में इसे प्रॉपरली कवर करेंगे, यानी कि मैं आपको नेक्स्ट क्लास की अभी ही हेडिंग डाल के दे देता हूं। हम हमारा chapter number one, fresh portrait page ले लो, chapter number one tax rates पढ़ने वाले हैं। पोर्ट्रेट पेज पे आप हेडिंग डाल रहे हो, which depends upon type of person. It depends upon type of person. Person पे डिपेंड करेगा कि आपका टैक्स रेट क्या होगा। और पर्सन टू क्लॉज थर्टी वन के अंदर देर आर सेवन कैटेगरीज, सात तरह के लोग हैं। जैसे पहला होगा इंडिविजुअल, दूसरा होगा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। ऐसे करके हमें सेवन काइंड्स ऑफ पर्सन्स का डिस्कशन करना है पहले नेक्स्ट क्लास में, और फिर उन सेवन काइंड्स ऑफ पर्सन का एक एक करके टैक्स रेट पढ़ना शुरू करना है। जिस जिस पर्सन पे टैक्स लाइबिलिटी आएगी उसे हम असेसी बुलाना शुरू कर देंगे। टैक्स लाइबिलिटी आई ही नहीं तो वो असेसी नहीं है, क्योंकि वो इनकम टैक्स में असेसी नहीं किया जाता। तो कोई पर्सन असेसी तब बनता है जब उस पर इनकम टैक्स लाइबिलिटी आती है। इनकम टैक्स लाइबिलिटी नहीं आती तो वो पर्सन ही कहलाता है, वो असेसी के स्टेटस पे अपग्रेड ही नहीं होता। तो इस तरीके से हम टर्म्स को यूज करते हुए अपना फर्स्ट चैप्टर, अभी नहीं, ये मैंने सिर्फ आपको अगेन नेक्स्ट चैप्टर के लिए एक बेस दे दिया कि इस तरह से शुरू करना होगा। ये मैंने ऐसा क्यों किया, थोड़ा सा आपको लिखा के छोड़ दिया। जब पढ़ाई भी करो ना घर पे, तब भी ऐसा किया करो। हम में से कई जन होते हैं जो क्या करते हैं, किसी चैप्टर को कंप्लीट किया और बंद कर दिया आज की पढ़ाई। उसकी बजाय क्या किया करो, किसी चैप्टर को कंप्लीट किया और नेक्स्ट चैप्टर का स्टार्टिंग का दस मिनट पढ़ लिया करो। उससे क्या होता है, ब्रेन की वायरिंग कुछ इस तरीके से होती है, आपको लगता है कुछ अधूरा छोड़ा है, कुछ अधूरा छोड़ा है, तो नेक्स्ट डे समय पे पढ़ने बैठते हो। नहीं तो अगर एक चैप्टर कंप्लीट करके आज बंद कर दिया ना, तो नेक्स्ट डे शायद कभी आता ही नहीं है। कई बार हम प्रोक्रास्टिनेट करते हैं, डिले करते हैं नेक्स्ट चैप्टर चालू करने में। किसी भी चीज का कंप्लीशन नहीं दिख रहा हो तो उसका खाली शुरुआत कर देनी चाहिए, कंप्लीशन तक अपने आप पहुंच जाओगे। जैसे कहीं जाने का मन नहीं हो रहा, पर जाना है आपको ये पता है, जाना तो पड़ेगा, मन नहीं हो रहा, अवॉइड नहीं कर सकते, तो एक काम करो, खाली कपड़े पहनना तो शुरू करो।
एक बार कपड़े पहनना शुरू करोगे ना तो धीरे धीरे ऐसा लगेगा यार ठीक है अब चले ही जाते हैं, अब आगे बढ़ ही जाते हैं। आपने पहला स्टेप ले लिया है, क्योंकि पहला स्टेप लेने के बाद है ना मंजिल दिखने लगती है। पहला स्टेप नहीं लेते ना तो मंजिल ही नहीं दिखाई देती। ह्यूमन साइकोलॉजी है, लॉजिकली हर चीज में आपको ये होती हुई दिखाई देगी। सेम चीज मैंने भी आपके साथ यहां यही की कि हम थर्ड लेक्चर में ये डिस्कशन शुरू करेंगे, पर वो डिस्कशन शुरू करने के पहले मैंने इंट्रो दे दिया कि हम हमारा फर्स्ट चैप्टर सही मायनों में तो नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट कर रहे हैं। तो सर ये दो लेक्चर्स क्या थे हमारे? ये दो लेक्चर्स आपके बेसिक इंट्रोडक्शन था। फर्स्ट लेक्चर था टैक्स के टर्म्स इंट्रोड्यूस करना और सेकंड लेक्चर था आपको ये पूरा का पूरा डिस्कशन का फ्लो समझाना। हम नेक्स्ट लेक्चर में जब पढ़ना शुरू करेंगे तब हमें ऑब्वियसली इस बुक की जरूरत होगी, जिस बुक के अंदर आपको सारा कंटेंट और साथ-साथ में क्वेश्चंस एंड आंसर्स प्रोवाइड किए हैं जो हम क्लास में पूरी तरह से यूज करेंगे। इसके अलावा एक बुक और होगी जो क्वेश्चन बैंक होगी, जिसमें आपको चैप्टर वाइज ये जो 10 चैप्टर्स हैं उनके पास questions, MTPs, RTPs and various practice questions, सारी चीजें इकट्ठा करके प्रोवाइड की हुई होगी, जिसे हमें घर पे प्रैक्टिस करनी होगी और कुछ हम क्लास में भी करेंगे। इस तरीके से हम अपना प्रॉपर शुरुआत नेक्स्ट चेक, नेक्स्ट लेक्चर से करने वाले हैं। मैंने इन दो लेक्चर्स में आपको बहुत कुछ बताया है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं बताया, क्योंकि एक्चुअली में वेटेज बेस्ड डिस्कशन तो हमारा नेक्स्ट क्लास से ही स्टार्ट होने वाला है। इस सेशन में हम इतना ही रखेंगे। होपफुली आपको क्लैरिटी मिल गई होगी, कुछ मन में सवाल क्रिएट हो गए होंगे आज कि कैसे होगा, क्या होगा, वो सारी बातें तो पढ़नी है ना। आने वाले डायरेक्ट टैक्स के 70-80 लेक्चर्स में हमारा काम ही वही है, उसी चीजों को तो डिटेलिंग में जाना है, तब आपके एक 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 करके सारे प्रॉब्लम्स, डाउट्स, सिचुएशंस अपने आप सॉल्व होती रहेगी। डिस्पाइट दैट कमेंट बॉक्स में जरूर डालें किसी भी तरह के आपके और क्वेरीज है, डाउट्स है, हम उसे जल्दी से जल्दी केटर करने की कोशिश करेंगे। फिर मिलेंगे, till then take care, have a nice day.